हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। वीडियो की शुरुआत अलमंडा बूश से। कुछ ही दिनों में ये जो प्लांटर है वो अच्छा फूलों से भर जाएगा। दूसरा वाला ये जो ड्रम प्लांटर है उसमें मैंने मॉर्निंग ग्लोरी के सीड डाल दिए थे, जिसमें से चार प्लांट जर्मिनेट हो गए हैं। और ये जो देख रहे हैं अलमंडा वाइन है, जिसको मैंने ड्रम प्लांटर में शिफ्ट कर दिया है। इस तरफ आते हैं तो नाग चंपा है। और आज है मार्च की पाँच तारीख, संडे का दिन है। संडे गार्डन ओवरव्यू शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स, वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहें। काफ़ी सारे प्लांट्स आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर ब्लू डेज और काफ़ी सारे प्लांट्स को मैं हटा भी रही हूँ। यहाँ बहुत सारे प्लांट्स को मैंने आज निकाल दिया है। बहुत सारा कलेक्शन होने के कारण मैं अच्छे से केयर नहीं कर पा रही हूँ और हेल्थ का भी थोड़ा सा प्रॉब्लम है, जिसके चलते मेरे से गार्डन संभल नहीं पा रहा है। फूल तो बहुत सारे मिलेंगे आपको देखने को। यहाँ मूली देख रहे हैं आप। पूरा गार्डन प्लांटर और प्लांट से भरा हुआ है मेरा पूरा टेरिस जो है वो। और टेरिस में वज़न भी हो रहा है बहुत ज़्यादा, तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा कलेक्शन मैं कम कर दूं और इस साल मैं ग्रीन नेट भी नहीं लगा पाऊँगी। और यहाँ आप देख सकते हैं एमारिलिस लिली के फ्लावर कंप्लीट हो गए हैं, जिसको मैंने हटा दिया है फ्लावर को। और ये आप देख रहे हैं वो वाइल्ड सनफ्लावर है। देखते हैं इसके फ्लावर कैसे होते हैं। फर्स्ट टाइम ही मैंने लगाया हुआ है। यहाँ कोलियस के कलेक्शन कुछ दिन पहले ही मैंने इनको शिफ्ट किया था कोलियस को। और ये कनेर है, कनेर वगैरह को सोच रही हूँ कि स्कूल तरफ शिफ्ट कर दूँ। जितने भी ग्रो बैग में प्लांट लगे हुए हैं एक एक करके स्कूल में ले जाऊंगी। और इधर आप देख सकते हैं काफ़ी सारे कटिंग्स लगे हुए हैं, सीड से तैयार प्लांट, कटिंग से तैयार प्लांट। यहाँ भी बहुत सारे प्लांट्स हैं जिसमें से क्रोटोन की बहुत सारी वैरायटी कटिंग से रेडी हो गए हैं। और इधर भी बहुत सारे प्लांट्स आपको देखने को मिलेंगे। कुछ सीजनल प्लांट हैं जो कुछ दिन बाद एक आध महीना और चलेंगे, उसके बाद ये ख़राब हो जाएंगे। सीजनल प्लांट पिटूनिया वगैरह हैं वो, तो इनको मैं बचाने का भी प्रयास नहीं करूँगी। जैसे ही ख़राब होते जाएंगे इनको हटाते जाऊँगी मैं। जब तक चल रहे हैं चल रहे हैं। इस तरफ टिकोमा है, गर्मियों का बहुत ही बढ़िया फ्लावरिंग प्लांट। नर्सरी से आप जाकर ला सकते हैं अभी टिकोमा बुश को। इसमें भी दो तीन वैरायटी आपको देखने को मिलेगी टिकोमा में। यहाँ पर बहुत प्यारा सा कैलेंकोई का प्लांट खिला हुआ है। ये भी हमारे यहाँ समर सीजन में ख़राब होना शुरू कर हो जाता है। दो चार प्लांट को ही मैं नीचे शिफ्ट कर दूँगी पोर्च में बचाने के लिए, बाकी नहीं रखूँगी।
और इस तरफ़ भी हमारा टिकोमा बुश है। तो टिकोमा में दो तीन कलर आपको देखने को मिलेंगे और समर का बहुत बढ़िया फ्लावरिंग प्लांट है, आप ज़रूर लाएँ नर्सरी से। पचास से सौ रुपये के रेंज में इसके प्लांट आपको नर्सरी में मिल जाएँगे। अडेनियम को भी आप नर्सरी से ला सकते हैं अभी, वो भी बहुत बढ़िया फ्लावरिंग प्लांट होता है समर सीज़न का। ब्लू डेज फिर से, ब्लू डेज कटिंग से बहुत आसानी से लग जाता है। कटिंग लगा लगा कर ही मैंने काफ़ी सारे प्लांट्स रेडी किए हुए हैं और यहाँ भी एक्जोरा वगैरह के प्लांट आप देख रहे हैं। मिनी चांदनी है ये और ये देखिए वाइट अडेनियम। तो वाइट अडेनियम भी बहुत प्यारा सा फूल खिलता है उसमें भी। अपराजिता के प्लांट आप देख सकते हैं। सीड पॉट बन रहे हैं, इनको हटाना ज़रूरी होता है, नहीं तो फिर हमारे प्लांट ख़राब हो जाते हैं। सीड यदि आपको चाहिए तभी आप रखें सीड पॉट को, नहीं तो फिर तोड़ते रहें। और बहुत सारे सीड फलियां इसमें लग गई हैं तो इनको मैं हटा दूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, और इस तरफ़ आते हैं तो यूफोरबिया मिली और हमारा लेंटाना है। लेंटाना के चार कलर हैं, आपने देखा ही है मेरे गार्डन में, पर्पल, वाइट, येलो और रेड। इस तरफ़ भी देखिए एक हमेलिया का प्लांट, बहुत प्यारा सा फ्लावर इसमें होता है, हमिंग बर्ड को आकर्षित करता है। यूफोरबिया मिली आपने देखा। मेरी एक व्यूवर्स है पल्लवी जी, सब्सक्राइबर भी हैं, उन्होंने मुझसे कमेंट में पूछा था कि हॉलीहॉक के सीड कैसे कलेक्ट करते हैं, तो ये देख सकते हैं इस तरह से सूखे हुए फूल हॉलीहॉक के, उसको आप निकाल दीजिए, हाथों से ही आप कलेक्ट करके रख लीजिए। बहुत सारे सीड रहते हैं एक ही सीड पॉट में, देखिए इतने सारे सीड आपको निकल जाएँगे, मिल जाएँगे। और हॉलीहॉक को भी मैं हटाऊंगी अब, कुछ दिन और रहने देती हूँ, उसके बाद फिर इनको सबको हटाना है। लगभग पाँच छः सौ पॉट हैं मेरे टेरिस पे, जिसकी देखभाल करने में अब मुझे दिक्कत हो रही है। थोड़ा सा हेल्थ का प्रॉब्लम है, थकावट हो जाती है बहुत जल्दी, नहीं कर पा रही हूँ मैं। और मैं बाहर से भी किसी को अपने गार्डन में काम करने के लिए नहीं बुलाती हूँ, सारा काम मुझे ही करना होता है। हमारे यहाँ लेबर मिलते भी नहीं, माली वगैरह नहीं है हमारे यहाँ। और ग्रामीण क्षेत्र में रहने के कारण यहाँ माली की व्यवस्था नहीं हो पाती।
किसी को यदि हम बुलाएँगे भी तो हमको भी उनके साथ काम करना ही पड़ेगा, क्योंकि वो नहीं जानते किस प्लांट को कैसे ट्रीट करना है। तो हमको भी उनके साथ ही रहना पड़ेगा और यहाँ पर हिबिस्कस देख रहे हैं, बहुत प्यारा सा दो फ्लावर खिला हुआ है। हिबिस्कस भी अभी अपने गार्डन में आप ऐड कर सकते हैं, ये जटरोपा है। जटरोपा का प्लांट भी अभी अपने गार्डन में आप ऐड कर सकते हैं नर्सरी से लाकर। थोड़े से बड़े पॉट में लगाने की ज़रूरत होती है इनको। और एनुअल क्रिसेंथेमम में भी देखिए अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है और ये वाइट वाला हाइब्रिड गुड़हल है, इसका फ्लावर भी बड़ा बिग साइज़ का आता है। और इधर भी टिकोमा टिक, पिटोनिया वगैरह रखे हुए हैं। और यहाँ पर आप देख रहे हैं अबोली का प्लांट। इधर गुलाब के कलेक्शन है, हैंगिंग प्लांट स्टैंड में प्लांटर लटके हुए हैं, गुलाब में भी फ्लावरिंग हो रही है। यहाँ देखिए जरबेरा है, जरबेरा में भी अच्छे से फ्लावर्स आ रहे हैं। स्पेंड हो चुके फ्लावर्स को मुझे हटाना है। स्टिक जो लंबी लंबी निकली हुई है उनको कट करना है। यहाँ पर आप देख रहे हैं वो जीरेनियम है। जीरेनियम के प्लांट में भी फ्लावर स्टिक कंप्लीट हो गए हैं तो इनको भी हटाना है। काम बहुत ज़्यादा हो जाता है, कर नहीं पा रही हूँ तो थोड़ा सा मैं चिंतित रहती हूँ फ्रेंड्स कि मेरा गार्डन कैसे होगा आगे चल के। और यहाँ पिटूनिया वगैरह के हैं। देखिए बहुत सारे कलेक्शन होने के कारण मैं नहीं कर पा रही हूँ। उससे अच्छा है कि मैं कम कलेक्शन रखूँ और उन्हीं की देखभाल करूँ। ये देखिए एक और पिटूनिया है। इस तरफ़ आते हैं तो सारे कोलियस वगैरह है, डिफिन बेकिया वगैरह रखे हुए हैं। वाइन प्लांट बहुत प्यारे से। असल में होता ये है कि हम कटिंग से और सीड से बहुत सारे प्लांट्स रेडी कर लेते हैं फ्री में और उसके बाद फिर उनको संभालने में दिक्कत हो जाता है, देख सकते हैं। और यहाँ आप सेल भी नहीं कर सकते, यहाँ कोई सेल करेंगे तो लेंगे भी नहीं, इसलिए अपने पास ही रखना पड़ता है बहुत सारे प्लांट्स को। और देखिए इस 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 तरफ़ रात रानी का तीन प्लांट रेडी हो गया है। तो देखती हूँ किसी फ्रेंड वगैरह को इसकी ज़रूरत होगी रात रानी की, तो उनको मैं दे दूँगी। ये भी बड़ा सा प्लांट बन जाता है, झाड़ी नुमा प्लांट होता है, इसके फूलों से बहुत अच्छी खुशबू आती है। हवरथिया के प्लांट में फ्लावरिंग हो रही है, फ्लावर्स अच्छे नहीं दिखते उतने। और विनका है इस तरफ़, विनका के प्लांट देखिए अभी आप समर सीजन में ऐड कर सकते हैं विनका को भी। मैंडविला में देखिए बहुत सारे बर्ड्स बन गए हैं, फ्लावर बर्ड अब खिल जाएँगे दो चार दिनों में। तो मैंडविला भी समर सीजन का प्लांट होता है।
और यहाँ देख सकते हैं फ्रेंड्स, इधर भी बहुत सारे प्लांट्स आपको दिखेंगे। देखिए विंटर का प्लांट है, पिटूनिया देखिए वाइट वाला कितना ज़्यादा मात्रा में फ्लावर खिला हुआ है। और यहाँ पर भी कैलन कोई आप देख रहे हैं, कैलेंचो के प्लांट। इसके फ्लावर अब स्पेंड हो रहे हैं धीरे धीरे। और देखिए रेड वाला, सबसे ज़्यादा रेड वाला खिला हुआ है मेरे गार्डन में। और यहाँ चाइनीज़ वायलेट भी देख रहे हैं, इसमें भी फ्लावरिंग हो रही है। ब्लू डेज यहाँ पर फिर से। अडेनियम का प्लांट आपको दिखाऊँगी, छोटे से पॉट में लगा हुआ है और फ्लावर से उसके बहुत प्यारे खिले हुए हैं। और ये देखिए येलो कलर का कैलेंचो और ये देखिए अडेनियम, ये छोटे से पॉट में ही लगा हुआ है, छः इंच के पॉट में, पाँच इंच के पॉट में लगा हुआ है ये ये देख सकते हैं। चार पाँच इंच का पॉट होगा। और देखिए इसके फ्लावर देखिए कितने हैवी मात्रा में खिले हुए हैं। इस तरफ़ हॉली हॉक देखिए इनको पॉट मैं नहीं दे पाई हूँ, बहुत सारा उगाया था हॉली हॉक का प्लांट। और ये स्पेंड हो गए हैं सारे कैलेनकोई के फ्लावर, तो इनको भी हटाना है। और देखिए सीड पॉट बन रहे हैं एडेनियम में, तो मैं हटा दूँगी इनको कट करके, क्योंकि एडेनियम के सीड मैंने कलेक्ट किए हुए थे और जो नहीं है ख़राब हो गए हैं, इधर उधर मैंने नमी वाले जगह में रख दिया था जिसके कारण। लेकिन मेरे पास प्लांट बहुत हैं एडेनियम के, इस कारण मैं इनका सीड नहीं रखूँगी। और इस तरफ़ आते हैं तो मेरे सारे परमानेंट प्लांट यहाँ पर हैं, समर के प्लांट, गुड़हल गुड़हल वगैरह। और ये हमारा रोज़ का प्लांट है, क्लाइम रोज़। यहाँ फिर से मिनी चांदनी आप देख रहे हैं। फर्टिलाइज़र के रूप में आप इनको वर्मी कंपोस्ट दे, सॉलिड फर्टिलाइज़र के रूप में। अभी सारे प्लांट्स को आप वर्मी कंपोस्ट, बोन मिल, नीम की खली, फंगीसाइड पाउडर और सीवीड ग्रेनुअल को मिलाकर डाल दें। उसके बाद महीने में एक बार आप लिक्विड फर्टिलाइज़र के रूप में मूंग वाला फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। और ये देखिए हमारा मधुमालती का प्लांट, इसका प्लांट नीचे पोर्च में लगा हुआ है जो ऊपर तक आ चुका है। और इसके फ्लावर देखिए ज़बरदस्त अभी खिल रहे हैं, देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत प्यारे लग रहे हैं। झुमकी बेल भी कहा जाता है इसको, मधुमालती के प्लांट को। देसी वाला है ये, इसमें हाइब्रिड भी आता है जो आप गमले में लगा सकते हैं। और ये देखिए चार फ्लावर कल खिले हुए थे गुड़हल के, गुच्छे वाला ऑरेंज कलर का गुड़हल है ये। इस तरफ़ देखिए मेरे बोगनविला के प्लांट हैं, तीन कलर के बोगनविला यहाँ पर आपको दिखेंगे। कनेर का प्लांट आप अभी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं यदि आप बड़े प्लांट के शौकीन हैं तो। बड़े बड़े प्लांट अब यदि आपको चाहिए तो उनको थोड़े से बड़े पॉट में देना होता है। और इस तरफ़ आते हैं तो आपको मैं बहुत ही प्यारा सा दिखाती हूँ।
अलमंडा वाइन अलमंडा वाइन अभी आपको मैं दिखाऊँगी, जिसमें बहुत बढ़िया फ्लावरिंग हो रही है। ये देखिए येलो बटर कप का फ्लावर खिला हुआ है और ये देखिए अलमंडा वाइन है, इसका कलर देखिए बहुत प्यारा सा खिलना शुरू हो गया है। तो अब हमारे यहाँ गर्मी बढ़ रही है, इसके कारण हमारे यहाँ जो समर फ्लावरिंग प्लांट है वो बहुत अच्छे से खिलना शुरू कर दिए हैं। इनको अभी मैंने फर्टिलाइज़र नहीं दिया है। काम का इशू है, वही मैंने हमेशा आप लोग से शेयर किया है कि थोड़ा सा हेल्थ का प्रॉब्लम है मुझे, जिसके कारण मैं अपने प्लांट्स पर केयर नहीं कर पा रही हूँ। तो हो सकता है मेरे प्लांट्स अब धीरे धीरे ख़राब भी हो जाएं कुछ। यहाँ पर देख रहे हैं वो नींबू है, देखिए ये येलो हो रहा है अब। पाँच छः नींबू हमने हार्वेस्ट कर भी लिए हैं, ये गिर जाते हैं अपने आप ही पकने के बाद, तो मैं उनको हट उठा लेती हूँ। तो इस तरह से हमारा गार्डन है। तो आज यही करना था शेयर। मिलते हैं फिर, हैप्पी गार्डनिंग।